हेलो, नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak रणतंत्र पे welcome. Cricket में दो हफ्ते का वक्त काफी बड़ा वक्त होता है। दो सितंबर को हमारा Pakistan से पहले मैच था, जहां पर विराट कोहली, शुभमन गिल, Rohit sharma सबके सब फ्लॉप साबित हुए थे और ये सोशल मीडिया पर ट्रोल लोगों को रोजगार मिल गया था इनको ट्रोल कर करके। लेकिन दो हफ्ते के अंदर जब शुभमन वनडे क्रिकेट में दुनिया के दूसरे बेस्ट बल्लेबाज बन गए भैया, Rohit sharma ने लगातार तीन हाफ सेंचुरी लगा दी और विराट कोहली Pakistan को पेल के प्लेयर ऑफ the match बन गए। Team India भी अब एकदम चिल वाइब लेकर आराम कर रही है क्योंकि फाइनल में तो हम पहुंच गए हैं और अब हमें इंतजार है कि Sri Lanka और Pakistan में कोई एक हमसे संडे को पिलने को तैयार रहे। आज Sri Lanka और Pakistan आपस में भिड़ेंगे। इस मैच को आप वर्चुअल सेमीफाइनल मान लीजिए क्योंकि जो जीता फाइनल में पहुंच जाएगा। वैसे आपको बता दूं, Asia Cup के इतिहास में आज तक इंडिया और Pakistan का फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन सबकी उम्मीद यही है कि आज Pakistan Sri Lanka को हराए ताकि हमें दोबारा Pakistan को हराने का मौका मौका मिल सके। लेकिन देखो, खाली Pakistan को हराकर कुछ नहीं होगा, हमें अपना मकसद नहीं भूलना है और हमारा मकसद है वर्ल्ड कप। रीत यही है, जो हो रहा है उससे सीखो और आगे अप्लाई करो। फिलहाल मेरे हिसाब से Asia Cup से हमें दो तीन चीजें सीखने को मिली हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप लोग उससे अग्री करते हो या नहीं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। लेकिन एक चीज जिससे आप सब अग्री करोगे वो है कि रोड ट्रिप बड़ी शानदार होती है और अगर रोड ट्रिप आपकी अपनी महिंद्रा थार से हो, अपनी अपनी महिंद्रा थार, तो सोचो कितना मजा आएगा। अब आप पूछोगे हमको महिंद्रा थार कैसे मिलेगी, तो वही तो मैं बताऊंगा ना भैया। My11Circle ऐप वाले Asia Cup के हर मैच में आपको महिंद्रा थार जीतने का मौका दे रहे हैं। साथ ही आपको मेगा कॉन्टेस्ट में मिलेगा 98% का डिस्काउंट। वीडियो में आगे बताऊंगा कैसे, लेकिन इससे पहले हम Asia Cup के अभी तक के टेक अवेज बताते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत जो मुझे अभी तक Team India में लगी वो है बैटिंग डेप्थ की कमी। हमारे पास जड्डू के बाद सारे गेंदबाज ऐसे हैं जो कि बिल्कुल भी बल्ला चलाना नहीं जानते। पहले मैच में Pakistan के खिलाफ, पिछले मैच में Sri Lanka के खिलाफ अगर आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि जैसे ही हार्दिक और ईशान आउट हुए उसके बाद हमारे टेल एंडर बल्लेबाज पूरे 50 ओवर्स भी नहीं खेल पाए। इसी तरह Sri Lanka के खिलाफ अक्षर पटेल एक तरफ अकेले खड़े रहे और दूसरी तरफ विकेट गिरते चले गए। अब इसको जरा बाकी टीमों से कंपेयर करो। कुछ दिन पहले साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक वनडे मैच चल रहा था, जहां साउथ अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को जीतने के लिए 223 का टारगेट दिया। जवाब में ऑस्ट्रेलिया 100 रन के आसपास सात विकेट गंवा चुकी थी, लेकिन तब लबुशेन ने दसवें नंबर के बल्लेबाज एश्टन एगर के साथ मिलकर 100 से ज्यादा की पार्टनरशिप करी और ऑस्ट्रेलिया को जिता दिया। लेकिन इस वक्त बैटिंग डेप्थ के मामले में Team India सबसे पीछे है। यही वजह है कि हमारे तीन प्रॉपर तेज गेंदबाज नहीं खेलते और मोहम्मद शमी को बिठाकर शार्दुल ठाकुर और चहल से ऊपर अक्षर पटेल को खिलाना पड़ता है। लेकिन अब इसका कुछ किया तो जा नहीं सकता क्योंकि टीम अनाउंस हो गई है। इसलिए एकमात्र सोल्यूशन यही है कि कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज जैसे गेंदबाज कम से कम नेट प्रैक्टिस में आधा घंटा बल्लेबाजी को भी देना इनको चाहिए। लेकिन आप मुझे खाली पांच मिनट दे दो, वो तो आधा घंटा दे रहे हैं, आप पांच मिनट दे दो। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो। आज मौज ही मौज है। Asia Cup के हर मैच में थार जीतने का तो मौका मिल ही रहा है, लेकिन आज कुछ स्पेशल है। आज आपको मेगा कॉन्टेस्ट की एंट्री फीस पर मिलने वाला है 98% डिस्काउंट। बस करना इतना है कि डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करना है, रजिस्टर करना है खुद को और उसके एक घंटे के अंदर अंदर मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है। जल्दी करो, बाद में एंट्री फीस बढ़ा दी जाएगी। पहले deposit पर 20% एक्स्ट्रा रियल कैश और 1500 का ज्वाइनिंग बोनस तो है ही। बाकी वीडियो के एंड में टीम बनाकर बता दूंगा। फिलहाल बात करते हैं Asia Cup के टेक अवे नंबर टू की, जो कि है कप्तानी की छोटी छोटी गलतियां। अब ध्यान से सुनो, इससे पहले कि Rohit sharma फैन क्लब मेरी इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर वायरल करके कमेंट सेक्शन में वातानुकूलित शब्द लिखना शुरू कर दें, मैं आपको बताना चाहता हूं कि Rohit sharma ने इस Asia Cup में बेहतरीन कप्तानी करी है, बल्कि उनका तो रिकॉर्ड है वनडे Asia Cup में एक भी मैच न हारने का। पिछले मैच में शार्दुल ठाकुर को बाहर करके अक्षर पटेल को खिलाना भी मास्टर स्ट्रोक था, लेकिन कुछ छोटी छोटी गलतियां हैं। जैसे जब Pakistan के खिलाफ 11-12 ओवर के आसपास मैच रुका था तो जरूरत थी हम जल्दी से जल्दी 20 ओवर तक पहुंच जाएं ताकि मैच का रिजल्ट आ जाए, लेकिन उस वक्त भी रोहित ने तेज गेंदबाज लगाए रखे। अब शुक्र है कि बारिश नहीं हुई, लेकिन अगर 20 ओवर पूरा होने से पहले बारिश हो जाती तो मैच के पॉइंट बराबरी में बढ़ जाते, इसलिए जरूरी था स्पिनर्स खासकर जडेजा को लाकर 20 ओवर पूरे कर लिए जाएं ताकि Pakistan की हार निश्चित हो जाए। क्योंकि हम जीत गए तो इस गलती पर किसी का ध्यान नहीं गया। ठीक इसी तरह बारिश के मौसम में टॉस जीतकर पहले बैटिंग चुनना, कुल्हाड़ी से खुद यह कहना है कि भाई मेरे पांव पर आकर गहरा जख्म देकर चली जाओ। खैर ये सब बहुत छोटी छोटी गलतियां हैं, लेकिन वर्ल्ड कप का नॉकआउट हम अक्सर छोटी छोटी गलतियों से ही हारे हैं, इसलिए इनसे सीखना जरूरी है। Asia Cup का तीसरा टेक अवे है कि हमारी फाइनल प्लेइंग इलेवन क्या होगी अभी तक समझ नहीं आ रहा है। पहले दो मैचों में आपके पास केएल राहुल नहीं थे तो ईशान किशन खेल लिए। जब केएल राहुल वापस आ गए और ईशान किशन को ड्रॉप करने की कोई वजह नहीं थी तो हमें पता चला कि श्रेयस अय्यर की तो पीठ में दर्द हो गया है, इसलिए श्रेयस अय्यर अगले दो मैचों के लिए बाहर बैठे। बांग्लादेश के साथ जो हमारा मैच है उसका कोई सिग्निफिकेंस है नहीं, इसलिए मुझे लगता है उस मैच में ऑलरेडी कई बड़े खिलाड़ियों को रेस्ट मिलने वाला है। ऐसे में हमारे नंबर चार पर खेलेगा कौन, अय्यर, राहुल और किशन में कौन बाहर जाएगा, इस बारे में सोच सोचकर मेरा वजन डेढ़ किलो घट गया है। और Asia Cup खत्म होने को आया पर इस समस्या का समाधान नहीं मिला। Asia Cup के फाइनल में जो टीम खेलेगी, मुझे तो लग रहा है कि वर्ल्ड कप में ज्यादातर वही टीम उतारी जाएगी, लेकिन उसमें कौन होगा आपके हिसाब से मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल मैं आपको बता देता हूं आज होने वाली मेरी Pakistan वर्सेस Sri Lanka मैच की टीम। हमारी टीम में विकेट कीपर होंगे कुशल मेंडिस, मोहम्मद रिजवान, बल्लेबाजी करेंगे निसंका, असलंका, इमामुल हक और babar azam. ऑलराउंडर होंगे धनंजय डिसिल्वा और शादाब खान, जबकि गेंदबाजी करेंगे पिछले मैच के हीरो वेलालागे, तीक्षाना और शाहीन अफरीदी। कप्तान बनाऊंगा babar azam को, जबकि उपकप्तान है असलंका। तो ये रही मेरी टीम, आप भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, My11Circle ऐप को डाउनलोड करो, अपनी टीम बनाओ। लेकिन याद रखना इस खेल में वित्तीय जोखिम संभव है और आदत लगने की संभावना है, इसलिए सावधानी से खेलें। बाकी हमने ये फैंटेसी टीम क्यों बनाई ये ज्यादा जानने के लिए हमारे क्रिको चैनल की आज की वीडियो जरूर देखना, क्योंकि ऐसी टीम बनाना एक आर्ट है और उस वीडियो में हमने आपको बताया कि आर्टिस्ट कैसे बना जाए। फिलहाल इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, जल्दी मिलते हैं आपको एक और कड़क वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग, जय हिंद।